हेलो दोस्तों, I S P C S science में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों यहाँ पे हम लोग पादप जनन और पादप रोग संबंधित इन प्रश्नों को हम लोग करने जा रहे हैं जो अलग अलग एग्जामों में पूछे गए हैं, जैसे BPSC, UP PCS, SSC, RRB, इन सभी एग्जामों में पूछे गए हैं। सभी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। दोस्तों स्टार्ट करने से पहले अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि साइंस का बहुत ही स्पेशल चैनल है और यहाँ पे साइंस से रिलेटेड आपके विभिन्न एग्जामों में जो भी प्रश्न पूछे जाते हैं सारे प्रश्नों को और उनके कॉन्सेप्ट, थ्योरी और एमसीक्यू और वन लाइनर सभी चीज़ यहाँ पे कराया जाता है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, गन्ने का लाल सनहाद bracket red root of sugar cane किसके कारण बनती है? A Colletotrichum falcatum, B Phytophthora infestans, C Alternaria alternata, D Cercospora personata. तो सही आंसर हो जाएगा ए कोलेटोट्राइकम फल्केटम। अगला प्रश्न है, मूंगफली में होने वाला टिक्का रोग के लिए उत्तरदायी कवक है? A Cercospora personata, B Colletotrichum falcatum, D Puccinellia graminis, C Claviceps purpurea. तो सही आंसर हो जाएगा ए सर्कोस्पोरा पर्सनेटा। अगला प्रश्न है, मक्के में सफेद कली किस तत्व की कमी से होती है? ए नत्रजन, B zinc, C copper, D manganese. तो सही आंसर होगा बी जिंक। अगला प्रश्न है, पौधों में व्हाइट बर्ड रोग किसकी कमी से होता है? A zinc, B copper, C boron, D manganese. तो सही आंसर हो जाएगा ए जिंक के कारण। अगला प्रश्न है, पाइलेरिया किस फसल का कीट है? ए गेहूं, बी चावल, सी गन्ना, डी सोयाबीन। तो सही आंसर हो जाएगा सी गन्ना। अगला प्रश्न है, सफेद कीट एक महत्वपूर्ण कवक रोग है। ए गेहूं का, बी सरसों का, सी चावल का, डी बाजरा का। तो सही आंसर हो जाएगा बी सरसों का। अगला प्रश्न है, गेहूं पर पाए जाने वाले दो प्रमुख कवक रोग है। ए काला कीट और समट, बी सफेद कीट और समट, सी समट और पर्ण कुंचन, डी काला कीट और सफेद कीट। तो सही आंसर हो जाएगा ए काला कीट और समट। अगला प्रश्न है, करनाल बंट रोग है। ए जौ फसल का, बी गेहूं फसल का, सी बाजरा फसल का, डी ज्वार फसल का। तो सही आंसर हो जाएगा बी गेहूं फसल का। अगला प्रश्न है, धान का टुंगरो विषाणु प्रसारित होता है। ए तना छेदक द्वारा, बी गंधी बग द्वारा, सी गालमिर्च द्वारा, डी हरी पत्ती के फूद के द्वारा।
तो सही आंसर हो जाएगा, तो सही आंसर हो जाएगा डी, हरी पत्ती के फुदके द्वारा। अगला प्रश्न है, आलू में ब्लैक हॉट का कारक कौन है? ए तांबे की कमी, बी बोरॉन की कमी, सी ऑक्सीजन की कमी, डी पोटासियम की कमी। तो सही आंसर हो जाएगा सी, ऑक्सीजन की कमी। अगला प्रश्न है, भिंडी में पीत वन सीरा की बीमारी होती है। ए माहू से, बी सफ़ेद मक्खी से, सी फुदका से, डी कवक से। तो सही आंसर हो जाएगा बी, सफ़ेद मक्खी से। अगला प्रश्न है, येलो वेन मोजेक गंभीर बीमारी है। ए बैंगन की, बी भिंडी की, सी मटर की, डी पत्ता गोभी की। तो सही आंसर हो जाएगा बी, भिंडी की। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। एक पक्षी, दो उड़ती धूल, तीन वर्षा, चार बहती हवा। उपर्युक्त में से कौन से पादप रोग फैलाते हैं? ए केवल एक और तीन, बी केवल तीन और चार, सी केवल एक दो और चार, डी एक दो तीन और चार। तो सही आंसर हो जाएगा डी, एक दो तीन चार। मतलब ये सभी जो होते हैं ये पादप रोग के कारक होते हैं। अगला प्रश्न है, पौधों में अर्धसूत्री विभाजन के अध्ययन के लिए सबसे उपयुक्त भाग होगा। ए प्ररोह शीर्ष, बी मूल शीर्ष, सी परागकोश, डी पर्ण कोशिका। तो सही आंसर हो जाएगा सी परागकोश। अगला प्रश्न है, भ्रूण किसमें मिलता है? ए फूल, बी पर्ण, सी बीज, डी कली। तो सही आंसर हो जाएगा सी बीज। अगला प्रश्न है, माँ पौधे की भांति पौधा मिलता है। ए बीजों से, बी तना काट से, सी इनमें से किसी से भी नहीं, डी इन दोनों से। तो सही आंसर हो जाएगा बी तना काट से। अगला प्रश्न है, एक ही पौधे के एक पुष्प के परागकोश से परागण का उसी पौधे के दूसरे पुष्प की वर्तिकाग्र में स्थानांतरण कहलाता है। ए स्वक युग्मन, सी पर परागण, बी सताज पुष्पी परागण, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सही आंसर हो जाएगा बी सजात पुष्पी परागण। तो दोस्तों इस तरह हम लोग पादप जनन और पादप रोग से जो महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे गए थे विभिन्न एग्जामों में उन प्रश्नों को कर चुके हैं। तो दोस्तों अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।